हेलो एवरिवान, विलकम टो माई चैनल, देखे फ्रेंड्स आज मैं तीन रंग लगा के भोती प्यारा सा राउंड शेप में डिजाइनर कटाओ की जहलर वाला आपको डोरमेट बनाना सिखाऊंगे फ्रेंड्स आप इसे डोरमेट भी बना सकते हो, टेबल मेट भी बना सकते हो, थोड़ा सा बड़ा बना के पुजा काहसन भी बना सकते हो इसके लिए देखे, मैंने साथ नंबर की निडल्स का मैंना यहाँ पर यूज किया है और यह मेरे पास कुरानी चुन्नी थी, तो मैं चुन्नियों से बनाऊंगे आपके पास साड़ी है, साड़ी से भी बना सकते हैं, कोई भी कपड़े की पट्टी बना के आप इस डिजाइन को बना सकते हैं तो सबसे पहले हम इसमें फंदे डाल लेते हैं, तो देखे फ्रेंड्स फंदे में बिल्कुल ही सिंपल तरीके कि आपको बताऊंगी जिसको बिल्कुल भी बनाना नहीं आता फंदे डालने नहीं आते वो भी इस डिजाइन को बना लेगा सबसे पहले हमने इसमें एक नोट लगाई और यह देखिए दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उननीस और बीस बीस फंदे मैंने ये नीचे डाल लिए अकर आपको बड़ा बनाना है तो आप यहाँ पे ज़्यादा फंदे भी डाल सकते हूँ बनाने का तरिका सेम रहेगा अब देखिए उपर बॉडर के लिए मैं ज़्यालर के लिए अलग से फंदे डालूँगी फिर से हमने इसमें नोट लगा ली ये देखिए एक हमना नोट से हो गया दो हमने ये डाल लिए इसमें हम एक और कलर इसमें हम एड़ करेंगे ये दे देखिए फिर से हम ये ब्लैक कलर आगे लेके आएंगे और दो हम ये ब्लैक से अब हमारे पास देखिए दो दो च्यार दो छे फिर से हम दो फंदे इस कलर के डाल लेंगे आठ और फिर से हम ये दो कलर के डाल लेंगे आप फ्रेंड्स ये जालर यहां पर छोटी भी बना सकत हो हorit मैंने यहां पर 10 फंदे की बनाई है और 20 फंदे मैंने इस में अंदर डाल ले हैं तो देखिए अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे हम फस्ट प्रोसे हम इसे में अपना डिजाइन चेंگे तो देखिए ब्लेक हम मैंने ब्लू से बना दिये ध्यान से देखिए ये हमारा जो बॉर्डर है ये हर बार हमारा ये हमारी उल्टी साइड है तो इस साइड से हर बार ये चेंज होगा अब देखिए जो ब्लू है वो मेरा मैं ब्लेक से बना दूँगे ध्यान से देखिए फर्स्ट रो है इसलिए इसको थोड़ा सा आराम से बनाईएगा फिर योग पर बहुत ही जल्दी जल्दी बनके कम्प्लीट होगा यह जो तो ब्लैक है इनको फिर से मैं इसलिए फ्रेंड्स इसको आराम से बनाईएगा अगर टाइट लगे तो आप ऐसे नीचे से निडल डालके इसको थोड़ा सा आप लूज कर लीजिए फर्स्ट रो है इसलिए फ्रेंड्स इसको आप आराम से बनाईएगा अ यह जिससे अपने नोट लगाई थी उस फंदे को भी हम बनाई थोड़ चीं आप बेर से टाइट लगई थी थोड़ चांप हलके से हाथ से नोट लगाईएगा यह देखिए यह हमें बदल लिया अब यह है यहां से फ्रेंट सम अपना फंदा बढ़ाएंगे तो हम इस तरीके से भी हम एक फंदा बढ़ा सकते हैं ध्यान से देखिए अगली रोमे में एक तरीका और बताऊंगे आपको और इसको हम ऐसे कर लेंगे पट्ट इसमें गैप बन जाएगा यह देखिए आप इसे पून से भी बना सकते हो मैकरम से भी बना सकते हो देखिए और लास्ट में मैं एक फंदा छोड़ दूँगे देखिए यहां तक बना लेंगे जिससे मैं नोट लगाई थी इसको मैं एक फंदा में छोड़ दूँगे और हम यहीं से वापस मोड जाएंगे राइट साइड से फ्रेंड्स जो जैसा कलर है आपने उसी कलर से इसको बनाना है यह देखिए और यह है जो इसको भी हम इसी में लप्रेट लेंगे इस रोप में आपको उतार के दिखाऊंगे हर बार आपने इसी तरीके से इसको बनाना है इस साइड से हमें कोई चेंज नहीं करना है जो जिस कलर का आपको फंदा दिखाई देगा उसी कलर से बस आपने बनाना है लास्ट तक यह हमारी सीधी साइड बनेगे यह देखिए अब हम इस पट्टी को पीछे कर देंगे पीछे से दूसरी पट्टी आगे लेके आएंगे ऐसे क्रोस करके और यह दो फंदे हम इससे बना देंगे पट्टी को पीछे करेंगे फिर ध्यान से देखिए ब्लैक वाली पट्टी आगे लेके आएंगे फिर हम यह दो फंदे ब्लैक से बना देंगे पट्टी को पीछे करेंगे दूसरी पट्टी आगे लेके आएंगे और दो फंदे ये इस कलर से बरा देंगे इस साइड से हमें कोई चेंज नहीं करना है जो फंदा जिस कलर का होगा बस वैसे ही आपने बनाना है ये देखिए अब इसको पिछे कर देंगे पिछे से ये पट्टी आगे लेके आएंगे ये देखिए पलट लेंगे द्यान से देखिए अब फिर से हम फंदो का कलर चेंज करेंगे देखिए ये हम ब्लैक से कर देंगे दो दो में ये ये मैं ब्लैक से बना दूँगे आपने ये हर बार उल्टी साइड है ये हमारी इस साइड से आपने हर बार फंदो का कलर चेंज करना है ये देखिए इसको हम ऐसे क्रोज कर लेंगे अब देखिए यहाँ पर फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे तो एक तरीका ये फंदा बढ़ाने का एक बार बना दिया पट्टी को पीछे करेंगे और इसको एक बार और बना देंगे एक फंदे से हमने दो फंदे बना लिए हर बार हम यहाँ पे एक फंदा बढ़ाएंगे यह दूसरा फंदा हमने बढ़ा लिया यहां पर साथ फंदे फ्रेंड्स मैं यहां पर और बढ़ाऊंगी इस रोकों मैं कम्प्लीट करूँ यह देखिए लास्ट में आ गई हूं मैं बिल्कुल एक फंदा हमने पिछली बार छोड़ा था एक हम इस बार छोड़ देंगे एक करते रहेंगे बैक साइड से इसी तरीके से बनाएंगे तो मैं यहां पर साथ फंदे और बढ़ा लेती हूं उसके बाद फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी आगे हमें क्या करना है यह देखिए यह हमारा बोर्डर इस तरह से आपको दिखाई देगा और यहां पर मैंने दिखाई देंगे नो फंदे हमने यह पीछे छोड़ दिये हैं और यह देखिए आपकी यहां पे भी एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नो लाइन हमारी यह बनी है तो इतना आपको समझ में आ गया होगा बिलकुल सिंपल है अब आगे देखिए इसमें थोड़ा सा चेंज आएगा अब देखिए हम यह जो बॉर्डर के फंदे हैं यह सारे फंदे हम बंद करेंगे या तो आप एक कलर से बंद कर लीजिए या हमारे दो कलर हैं तो आप दोनों कलर से इनको ऐसे बंद कर दीजिए द्यान से देखिए एक दो फंदे का मैंने एक कर दिया दो अब हम यह आगे ले लेंगे और इस कलर से गटाएंगे द्यान से देखिए तें चाएंगे तें जार शेजिए पच्छ पच्छ पाच्छ छे चे शाथ देखिए आठ और ये नो जांज देखिए ये नो फंदे हमने आपे फ्रेंट से गटादी हैं यह देखिए अब हम क्या करेंगे यह वाला जो डिजाइन है यह हम यहां बनाएंगे तो ध्यान से देखिए एक हमारे पास हैंग react हमने यह और ले दो ब्लैक के बना दिए उसी तरीके से हम बॉर्डर करेंगे जैसे हमने फंदे डाल ले थे देखें दो मैंने ये बना दिए ये हमारे च्यार हो गए पाँच छे साथ आठ इसको भी हम साथ हखेंगे और ये नो और ये दस ये हमारा बॉर्डर यहां का अब यहां पे सेट हो गया और ये जो तो ये फंदे फरेंट्स हमने छोड रखे हैं एक के करके इस रो में हम कोई भी फंदा नहीं बढ़ाएंगे ये सारी रो हम ऐसे ही बनाएंगे सिंपल नीचे तक इसे बना लेंगे ये 20 फंदे हैं हमारे ये सारे ही फंदे हम नीचे तक बना लेंगे ये कली हमारी बन के कम्प्लीट हो गई ये बहुत ही आसान फ्रेंड्स बनाना आप इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हो अलग अलग कली अलग अलग कलर से भी बना सकते हो अगर आपको दूसरे कलर की कली बनानी है तो आप यहां से कलर चेंज कर सकते हो ये देखिए ये हमारी सी दी साइड है इसी साइड से आपने यहां से color set करना है जैसे हमने border के फंदे अंदर किये हैं तो वहीं से आप अगर आपको अलग color सिकली बनानी है तो वहीं से आप इसका color change कर लीजिए यह देखिए, यह note लगाई थी हमने इस फंदे की आप हम इसको बनाएंगे पलट लेंगे, सीधी साइड से इस रोको मैं जो जैसा है वैसा ही बना के complete करूँ यहां तक मैं इस color से बनाऊंगी यह दो black से बनाऊंगी, blue से और यह मैं ऐसे ही बना लूँ जैसे हमने नीचे बनाया है तो मैं इसे complete करूँगी यह देखिए यह एक कली हमारे बनके complete हो गई है और यह हमारी जालर की shape आई है, अब दूसरी हमारी यहां पे बनेगी अब देखिए friends मैं दूसरी आपको start करके देऊंगे एक बार, बिल्कुल इसी तरीके से आपने इसको बनाते जाना है छोटी-छोटी कलियां बनेंगे इसमें यह देखिए color change कर लिया हमने border का दो blue के बना लिए जो blue है उसको हम black से बनाएंगे फिर यह change कर देंगे बिल्कुल सेम जैसे हमने नीचे बनाया है border तो आपने इसी तरीके से बनाते जाना है color change करते जाना है हर बार back side से right side से जो जैसा होगा वैसा ही बनाना है जो भी आप color लेओ यह देखिए यह हमने change कर लिया अब हम यहां से फिर से वैसे जैसे हमने नीचे बनाया है एक एक फंदा पिछे छोड़ेंगे और एक फंदा हम यहां पे बढ़ा लेंगे तो इस पट्टी को ऐसे करेंगे देखे फ्रेंड्स जब हम ऐसे cross करके बनाते हैं तो ऐसे हमारा बिल्कुल भी gap नहीं आता तो देखे ऐसे बनाएंगे तो अपने आप इसके उपर से cross हो जाएगे एक बार बना दिया पट्टी को पीछे करेंगे और इसको एक बार और बना देंगे एक फंदा हमने यहाँ पर बढ़ा लिया और यह पूरी रो नीचे तक बनाएंगे बहुत सिंपल डिजाइन है और बहुत ही सुन्दर इसकी लुकाएगी बनने के बाद और बहुत ही बनाने में बहुत आसान है फ्रेंट्स आप एक बार इसको जुरूर ट्राई करना अगर आपके पास मल्टी कलर की चुन्निया साड़ी हो तो उससे भी आप इसे बना सकते हो यह देखिए एक फंदा हम पीछे छोड़ देंगे और यहीं से हम मुड जाएंगे तो इसी तरीके से फ्रेंट्स आपने इसको बनाना है तो मैं इसे कम्प्लीट कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाऊंगी इसकी फाइनल लुक कैसी आई है बहुत सुन्दर बन के यह कम्प्लीट होगा मैं इसे कर लेती हूँ आप भी बना लीजिए फिर मैं आपको दिखाऊंगी यह देखे फ्रेंड्स मैंने इसे बना के कम्प्लीट कर लिया है बहुत सुन्दर इसकी लुक आई है तो आप एक बार इसको जुरूर ट्राई करना और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैन झाल ओजिए चैने तो आपको आपको पसंद देखे लाइक हाँ चैनल वेखे डिज़ पार में दूगत से लाइक थाई।